मैं Rajesh Kumar Gautam online classes में आपका स्वागत करता हूं। आज हम आधुनिक समाज में ग्रंथालय एवं सूचना केंद्रों की उनकी भूमिका के बारे में हम अध्ययन करेंगे। उद्देश्य उद्देश्य के अंतर्गत हम आधुनिक समाज के परिप्रेक्ष्य में ग्रंथालय एवं सूचना केंद्रों की शिक्षा एवं शोध एवं विकास तथा सांस्कृतिक गतिविधियों तथा अन्य सामाजिक क्षेत्रों में भूमिका का अध्ययन करेंगे। प्रथम, सूचना प्रधान समाज में ग्रंथालय सूचना केंद्रों को इसी प्रकार की अन्य महत्वपूर्ण संस्थाओं की भूमिका के संबंध में जानकारी मिलती है। परिवर्तित सामाजिक संरचना में सूचना के महत्व की आवश्यकता एवं उपयोगिता को समझ सकेंगे। उपयोक्ताओं की सूचना की आवश्यकता के अभिपूर्ति हेतु ग्रंथालय एवं सूचना केंद्रों में प्रदत्त सेवाओं की सूचना समाज में विविध संदर्भों के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। इस प्रकार उद्देश्य के तहत हम सूचना के महत्व एवं आवश्यकता और आधुनिक समाज में ग्रंथालय एवं सूचना केंद्रों की भूमिका से परिचय कराना है। प्रस्तावना। प्रस्तावना के अंतर्गत हम देखते हैं आधुनिक समाज एक ऐसी जटिल व्यवस्था का नाम है जिसके अंतर्गत विभिन्न संगठन, संस्थाएं अथवा व्यक्ति अपने क्रियाकलाप एवं एक दूसरे के लिए निर्भर होते हैं। अर्थात आधुनिक समाज प्रत्येक मानवीय क्रियाकलाप विविध प्रकार के सामाजिक संस्थाओं एवं संगठनों के माध्यम से ही संभव है। समाज का प्रत्येक प्रमुख, चाहे वह आर्थिक संबंधित हो, चाहे वह स्वास्थ्य तथा सुरक्षा, शिक्षा, अनुसंधान, व्यापार अथवा उद्योग, व्यापार, पर्यावरण, आंतरिक सुरक्षा आदि सभी से संबंधित क्रियाकलापों से संबंधित संस्थाओं और संगठनों के माध्यम से ही संपन्न कराए जाते हैं। ज्ञान एवं सूचना मानव के सर्वांगीण विकास के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। समाज में विकास सूचना के एक उपयोगी उपकरण माना जाता है और इस कहा जाता है कि आधुनिक समाज सूचना समाज की ओर अग्रसर हो रहा है और परिवर्तन के केंद्र बिंदु सूचना को केंद्र सूचना को माना जाता है। इस के अंतर्गत हम तथ्यों की विवेचना पे जाएंगे जिससे ग्रंथालय सूचना केंद्र के भूमिका के सही परिप्रेक्ष्य को समझ सकें। जैसा कि समाज की जो महत्वपूर्ण आवश्यकता है, सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान जैसे मूलभूत आवश्यकता ही पे टिकी नहीं है, अपितु विभिन्न परिक्षेत्रों में भी टिकी हुई है, जैसे शिक्षा।
किसी भी समाज का एक महत्वपूर्ण आवश्यकता शिक्षा है। यह समाज के प्रत्येक नागरिक को सुसंगत बनाने में सहायक होती है। अतः समाज का प्रत्येक नागरिक शिक्षा को प्राप्त कर समाज में एक अपनी अहम भूमिका निभाता है। अनुसंधान एवं विकास। प्रत्येक समाज को विकसित होने के लिए निरंतर अनुसंधान एवं विकास कार्यों की आवश्यकता होती है। इसके अभाव में कोई भी समाज उन्नति नहीं कर सकता। सांस्कृतिक विकास। आधुनिक समाज को अपनी सांस्कृतिक धरोहर का संरक्षण करना भी आवश्यक है, क्योंकि इसके संरक्षण से ही उसकी पहचान होती है। आर्थिक संपन्नता। आधुनिक समाज को विकसित करने हेतु आर्थिक संपन्नता भी एक आवश्यक तत्व माना जाता है। प्रौद्योगिकी विकास। प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आधुनिक समाज की भी एक विशेष भूमिका होती है। आध्यात्मिक तथा वैचारिक उन्नयन। एक सभ्य एवं आधुनिक समाज के प्रत्येक नागरिक को आध्यात्मिक विकास और वैचारिक उत्पन्न की आवश्यकता होती है। सूचना संबंधित आवश्यकता। आधुनिक समाज को अपने विभिन्न क्षेत्र में विकास एवं प्रगति हेतु विविध प्रकार की सूचना की आवश्यकता होती है। आधुनिक समाज की उपयुक्त वर्णित आवश्यकताओं को पूर्ति में ग्रंथालय एवं सूचना केंद्र अत्यधिक सहयोग करते हैं। आधुनिक समाज को सूचना समाज कहा जाता है। ग्रंथालय सूचना केंद्र में समाज के प्रत्येक वर्ग की आवश्यकता अनुसार सूचना को एकत्रित कर उसे प्रसारित किया जाता है। वर्तमान एवं आधुनिक समाज में प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में विकास के फलस्वरूप विश्व स्तर पर तीव्रता से परिवर्तन हो रहे हैं और समाज के अनेक क्षेत्र में परिवर्तन सूचनाओं की मांग की अनुभव की जा रही है। इस आवश्यकता की पूर्ति हेतु समाज में ग्रंथालयों के साथ साथ प्रलेखन केंद्र, सूचना केंद्र, सूचना विश्लेषण केंद्र, डेटा बैंक और संसाधन केंद्र आदि स्थापित किए जा चुके हैं, जिसे आधुनिक समाज की आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके। समाज द्वारा स्थापित संस्थाएँ। आधुनिक समाज में प्रौद्योगिकी एवं प्रौद्योगिकी विकास के फलस्वरूप विभिन्न क्षेत्रों में सूचना की मांग तीव्रता से बढ़ी है और ग्रंथालय की पूर्ति हेतु संस्थागत तंत्र से तेजी से परिवर्तन की आवश्यकता को अनुभव किया जा रहा है। ग्रंथालय एवं सूचना केंद्र एक ऐसी ही सामाजिक संस्थाएँ हैं जो सूचना संबंधित आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं। ये समाज के शैक्षणिक एवं शोध विकास और समस्त प्रकार की बौद्धिक आवश्यकताओं के पूर्ति में तत्पर होते हैं। विभिन्न सामाजिक क्रियाकलाप हेतु आधुनिक समाज द्वारा स्थापित कुछ महत्वपूर्ण संस्थाएँ हैं जो निम्न प्रकार के हैं।
क्रियाकलाप गतिविधियां एवं वे जिनके द्वारा संस्थापित की गई हैं। शिक्षक प्रशिक्षण। शिक्षक प्रशिक्षण का कार्य विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय व व्यावसायिक संगठनों के माध्यम से किया जाता है। आर्थिक एवं औद्योगिक विकास। इनकी स्थापना विभिन्न प्रकार के वित्तीय एवं औद्योगिक संस्थाएं द्वारा की गई है। प्रौद्योगिकी विकास। प्रौद्योगिकी विकास अनुसंधान संस्थान की उत्पत्ति का मूल बिंदु है। आध्यात्मिक एवं वैचारिक विकास। आध्यात्मिक एवं वैचारिक विकास के लिए दार्शनिक एवं धार्मिक संस्थाएं स्थापित करती हैं। सांस्कृतिक क्रियाकलाप। ललित कला केंद्र, शिल्प कला केंद्र, थिएटर, नाट्यशालाएं, संगीत एकेडमिक से संबंधित महत्वपूर्ण संस्थाएं जो इनको स्थापित करती हैं। अध्ययन अवकाश के समय का सदुपयोग। इस प्रकार के संस्था को ग्रंथालय एवं मनोरंजन केंद्र इत्यादि स्थापित करते हैं। मनोरंजनात्मक एवं अन्य क्रियाकलाप जैसे कि सिनेमा, स्टेडियम, दूरदर्शन केंद्र एवं खेलकूद आदि संगठन से संबंधित संस्थाएं ही इन्हें स्थापित करती हैं। इस प्रकार समाज द्वारा विभिन्न क्रियाकलापों तथा गतिविधियों हेतु संस्थापित संस्थाएं जहां समाज और समाज के विकास और प्रगति में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन कर रही है, वहीं ग्रंथालय एवं सूचना केंद्र इन्हीं के समकक्ष अन्य संस्थाएं आधुनिक समाज के विभिन्न श्रेणियों के उपयोक्ताओं को बहुआयामी सूचना संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति में सहयोग करते हैं। ग्रंथालय एवं सूचना केंद्रों की भूमिका। समाज की शैक्षणिक आवश्यकताओं के प्रति फलस्वरूप ग्रंथालयों का जन्म हुआ। यह एक ऐसी सामाजिक संस्था है जहां ज्ञान के संरक्षण एवं उनके उपयोग हेतु अर्जन किया जाता है। आधुनिक ग्रंथालय में विविध प्रकार के अध्ययन सामग्रियां जैसे कि पुस्तकें, समसामयिक पत्र पत्रिकाएं, हस्तलिखित ग्रंथ, मानचित्र, ध्वनि, अभिलेख इत्यादि, चलचित्र, slide, film strips, magnetic tapes, records, microfilm आदि का चयन, अर्जन, प्रक्रियाकरण और व्यवस्थित कर उपयोक्ताओं को उनकी आवश्यकता अनुसार उपलब्ध कराया जाता है। सूचना केंद्र आधुनिक समाज के ऐसे संगठन हैं जो प्रबुद्ध विशेषज्ञों, वैज्ञानिकों और शिक्षाविदों के अनुसंधानकर्ता और उन सभी को किसी न किसी उद्देश्य के पूर्ति हेतु सूचना की आवश्यकता और उन्हें सूचना उपलब्ध कराते हैं। सूचना सेवा के दो प्रमुख पक्ष हैं। पहला, मांग किए जाने पे प्रदत्त सूचना, सेवा का आयोजन तथा व्यवस्था। दूसरा, मांग किए जाने की प्रत्याशा में एवं संभावना में सेवा की योजना की व्यवस्था।
सूचना केंद्र विभिन्न साधनों और विधियों और प्राविधियों के माध्यम से नवीनतम सूचना उपलब्ध से उपयोक्ताओं को अवगत कराते हैं। सूचना केंद्रों का प्रमुख कार्य है शोध प्रतिवेदन तैयार करना, अनुवाद की व्यवस्था करना, पेटेंट की खोजना, विश्वस्त खोज जिसके अंतर्गत साहित्य खोज तथा सारांश इत्यादि तैयार करना। वर्तमान में आधुनिक और तकनीकी विकास की दृष्टिगत रखते हुए वैज्ञानिकों, विषय विशेषज्ञ, अनुसंधानकर्ताओं, अन्य जिज्ञासुओं को उनसे संबंधित उनकी आवश्यकता अनुसार सूचनाएं उपलब्ध कराने की दृष्टि से क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सूचना केंद्र स्थापित की गई हैं, जो सूचना आपूर्ति हेतु निरंतर सहयोग करते हैं। राष्ट्रीय स्तर पे इंसडॉग, नैसडॉग, सेंडॉग, डेसीडॉग आदि प्रमुख सूचना केंद्र है, जिनके बारे में हम आगे अध्ययन करते हैं। ग्रंथालय और सूचना केंद्रों के किसी भी विकास और प्रगति के सर्वोमुखी विकास हेतु उनके आवश्यकताओं की भूमिका को निर्वहन करते हैं। ये सूचना और संदेश वहन के सशक्त माध्यम के रूप में कार्य करते हैं। इनके माध्यम से ही समाज की आर्थिक उन्नति तथा विश्व शिक्षा, सुरक्षा, अनुसंधान, व्यापार आदि सभी क्षेत्रों में सूचनाओं का हस्तांतरण करने में सहायता मिलती है। शिक्षा समाज का प्रत्येक नागरिक के व्यक्तिगत विकास के लिए शिक्षा का मुख्य उद्देश्य रहा है। व्यक्ति के मानसिक, आध्यात्मिक एवं भौतिक योग ही व्यक्तित्व है। शिक्षा संपूर्ण सामाजिक संदर्भ में क्रियात्मक होती है। औपचारिक शिक्षा उपलब्ध कराने हेतु समाज में शैक्षणिक संस्थाओं, विद्यालय, महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालयों की स्थापना की जाती है, जहां अध्यापक छात्रों के संपर्क में आकर उनको शिक्षा दीक्षा देते हैं। अनौपचारिक शिक्षा जिसे शिक्षण संस्थाओं के बाहर रहकर प्राप्त किया जाता है। दोनों इसी प्रकार की शिक्षा है। प्रमुख दोनों ही दोनों ही प्रकार की शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य ज्ञान, सूचना और विद्वता का प्रसार करना एवं सार्वजनिक विकास हेतु सामाजिक मूल्यों का निर्माण तथा विकास करना तथा तकनीकी और रोजगारमुखी शिक्षा प्रशिक्षण उपलब्ध कराना है। औपचारिक शिक्षा औपचारिक शिक्षा औपचारिक शिक्षा विद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालयों में दी जाती है। इसकी व्यवस्था शिक्षकों के माध्यम से विभिन्न स्तरों में कक्षाओं में दी जाती है। शिक्षक निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार शिक्षा देते हैं, जो छात्र के समुचित विकास के लिए पर्याप्त नहीं होती है। शैक्षणिक ग्रंथालय विविध प्रकार के साहित्य और अन्य महत्वपूर्ण मुद्रित एवं अमुद्रित अध्ययन सामग्री उपलब्ध करा के बौद्धिक विकास में योगदान देते हैं। अनौपचारिक शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा वह शिक्षा होती है जो किसी विद्यालय की सहायता के बिना शिक्षा प्राप्त की जाती है। इस प्रकार शिक्षा में जहां प्राध्यापक की सहायता न्यूनतम होती है, वहां ग्रंथालय की ही ऐसी संस्था है जो वह स्वयं शिक्षा में सहायता करती है। अनौपचारिक शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र बिंदु सार्वजनिक पुस्तकालय होता है, जो अनेक प्रकार की प्रसार सेवाओं तथा विधियों के माध्यम से शिक्षा को सुगम बनाता है। इस प्रकार अनौपचारिक शिक्षा में सार्वजनिक ग्रंथालयों की महत्वपूर्ण स्थान है। शोध एवं विकास। शोध एवं विकास से संबंधित कार्य विश्वविद्यालय, शोध संस्थानों, औद्योगिक संस्थानों में किया जाता है। इन संस्थानों से संबंधित ग्रंथालय एवं सूचना केंद्र संबंधित विषयों में शोध के विस्तार के सशक्त भूमिका का निर्वहन करते हैं। शोध को आधुनिक समाज का जीवन कहा जाता है, क्योंकि वर्तमान औद्योगिकरण, प्रौद्योगिकरण, वैज्ञानिक प्रगति और सामाजिक जीवन स्तर की प्रगति इसी पर निर्भर करती है। आज प्रत्येक वैज्ञानिक एवं विषय विशेषज्ञ, विद्वान और टेक्नोक्रेट अपने अनुसंधान कार्य हेतु ग्रंथालय और सूचना केंद्रों की सहायता लेते हैं। शोधकर्ताओं को एब्स्ट्रैक्टिंग एवं इंडेक्सिंग, संदर्भ ग्रंथ सूचियाँ एवं छाया प्रतिलिपिकरण, अनुवाद सेवा आदि उपलब्ध कराने हेतु ग्रंथालय सूचना केंद्र सहायक होते हैं। इंसडॉग, एग्रिस, सेंडॉग, नेस्डॉग आदि अनेक ऐसी संस्थाएँ हैं जो विभिन्न विषयों में हो रहे शोध प्रसार के संक्षिप्त अनुक्रमणिकाकरण या इंडेक्सिंग ग्रंथालयों के माध्यम से उपलब्ध कराते हैं। इन विविध प्रकार की सेवाओं द्वारा शोधकर्ताओं के समय, धन और शक्ति का बचत करके शोध के विकास में करते हैं। मानविकी और सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में ग्रंथालय प्रयोगशाला की भांति कार्य करते हैं। यह शोध और विकास के मुख्यतम केंद्र हैं। सांस्कृतिक संरक्षण। ग्रंथालय किसी भी राष्ट्र के साहित्य और सांस्कृतिक संरक्षण के प्रमुख केंद्र माने जाते हैं। ग्रंथालयों में प्रलेखों तथा संग्रह वर्तमान तथा भावी पीढ़ी के लिए उपयोगिता एवं सुरक्षित संरक्षित किया जाता है। मानव जाति के सांस्कृतिक धरोहर पर जो पुस्तकालय और अन्य प्रलेखों में निहित निहित हैं, उनका संरक्षण करने के साथ साथ ग्रंथालय विशेष रूप से सार्वजनिक ग्रंथालय समाज की रचनात्मक प्रतिभा को जागृत करते हैं। सूचना संप्रेषण। ग्रंथालय एवं सूचना केंद्र सूचना संप्रेषण केंद्र के रूप में ग्रंथालयों की एवं सूचना केंद्रों की अत्यंत भूमिका होती है। सामाजिक प्रगति के लिए प्रत्येक क्षेत्र में सूचना सेवा अनिवार्य है। इसके अभाव में किसी अनुसंधानिक कार्य की संपन्नता संभव नहीं है। अपने अपने कार्यों और व्यवसायों के लिए विद्यार्थी, शोधकर्ता, शिक्षक, प्रशासक, उद्योगपति, प्रबंधक, कलाकार, किसान, मजदूर सभी को किसी न किसी प्रकार की सूचना की आवश्यकता होती है। सामाजिक संस्था होने के फलस्वरूप ग्रंथालय का यह आधारभूत उत्तरदायित्व कि वह समाज के प्रत्येक वर्ग को उनकी वंचित सूचनाओं को उपलब्ध कराए।
और उनका संग्रहण तथा उचित माध्यम द्वारा उनको प्रसारित करें। आध्यात्मिक एवं वैचारिक विकास। ग्रंथालय में विभिन्न वर्गों के पाठकों की आवश्यकता को देखते हुए विविध प्रकार के साहित्यों को संग्रहण किया जाता है। संग्रहित सामग्री को तीन भागों में विभक्त कर सकते हैं। पहला, सूचना संबंधित साहित्य। दूसरा, मनोरंजनात्मक साहित्य। तीसरा, प्रेरणादायक साहित्य। आध्यात्मिक एवं धार्मिक साहित्य जो वैचारिक ज्ञान को विकसित करने में सहायक होती है, वही अन्य दुर्लभ उच्च कोटि के साहित्य का अस्थायी महत्व ही साहित्य माना जाता है, जो प्रेरणादायक होती है। यह साहित्य पाठकों के आध्यात्मिक, धार्मिक और वैचारिक आवश्यकताओं को पूर्ति करते हैं। इस प्रकार के दुर्लभ एवं साहित्य के महत्व के धार्मिक साहित्य का संग्रह प्रत्येक ग्रंथालय की को करना आवश्यक है, जिससे समाज के प्रत्येक नागरिक को प्रेरित किया जा सके, जिसमें उसमें अच्छे गुण पैदा हो सके। बौद्धिक मनोरंजन एवं अतिरिक्त समय का सदुपयोग। अतिरिक्त समय का रचनात्मक उपयोग करना समाज के प्रत्येक नागरिक के लिए आवश्यक है, जिससे वे अपने समय का दुरुपयोग न कर सकें। पुस्तकालय कोई सामाजिक संस्था होने के कारण यह भी दायित्व है कि वह अपने समुदाय के लोगों को रुचि के अनुसार उनके साहित्यों का संग्रह करें, जिससे कि वे अतिरिक्त समय का सदुपयोग करें। इसके लिए कथा साहित्य, उपन्यास, कहानी संग्रह, यात्रा कथाएँ, कलात्मक कृतियाँ, जीवन साहित्य, पत्र पत्रिकाएँ आदि ऐसी कृतियाँ हैं कि जिनसे पाठक अपने अतिरिक्त समय का सदुपयोग कर सकें। ग्रंथालय एवं सूचना केंद्र तथा परिवर्तित समाज। अभी तक पूर्व के अनुभागों में शिक्षा, शोध, संस्कृति, धर्म, अध्यात्म तथा अध्यात्म आदि के क्षेत्र में ग्रंथालयों की परंपरावादी भूमिका के संबंध में विचार किया गया। आधुनिक समाज में सभी क्रियाकलाप सूचना पर आधारित होती है, इसलिए आधुनिक समाज को सूचना समाज कहा जाता है। नवीन से नवीन क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय किस प्रकार के शीघ्र प्रभावी रूप से जिज्ञासी प्रयोक्ताओं के पास पहुंचाया जाए, सूचना को पहुंचाया जाए, इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए ग्रंथालय मशीनीकरण और कंप्यूटरीकरण के माध्यम से उनको आधुनिक रूप दिया जा रहा है, जिससे कि सभी कार्य और सेवाओं देश काल के अनुसार अपने दक्षता प्रदान कर सकें। विषय विशेषज्ञ या अनुसंधानकर्ता अपने विषय क्षेत्र में हो रहे शोध क्रियाकलापों के नवीनतम सूचना चाहता है और यह जानकारी उसे सूचना के प्राथमिक स्रोतों द्वारा ही उपलब्ध होता है। यह कार्य कंप्यूटर तथा सूचना नेटवर्क के माध्यम से ही संभव हो सकता है। ग्रंथालयों एवं सूचना केंद्रों में परिवर्तन के कारक तत्व। आधुनिक समाज में मानव जीवन के विभिन्न पक्षों को देखते हुए उसके प्रमुख कारक तत्व हैं, जिनमें ग्रंथालय सूचना केंद्रों में परिवर्तन आया, जिनके प्रमुख तत्व निम्न। सामाजिक परिवर्तन के प्रमुख तत्व सामाजिक क्षेत्र में हम बात करते हैं तो बढ़ते हुए जनसंख्या का दबाव, बढ़ता हुआ नगरीकरण, ग्रामीण विकास व जनसंख्या की गतिशीलता समूह गत्यात्मक परिवर्तन के कारक होते हैं। आर्थिक समाज की व्यावसायिक संरचना, आय, मूल्य, मुद्रास्फीति, विकास की गतिशीलता, सूक्ष्म वृद्ध स्तरों पर आर्थिक विकास सूचना केंद्र और ग्रंथालय के परिवर्तन के कारक होते हैं। राजनीतिक राजनीतिक परिवर्तन से प्रभावित राजनीतिक ढांचा, राजनीतिक दलों की बहुआयामी गतिविधियों, राज्य विधान सभाओं में विधायकों और सांसदों के भूमिका के एवं उनकी सत्ता की ढांचा की व्यवस्था को देखते हुए यह भी एक प्रमुख कारक तत्व है, परिवर्तन के प्रमुख कारक तत्व है। शैक्षणिक शैक्षणिक परिवर्तनों से प्रभावित अध्ययन एवं अध्यापन प्रक्रिया, अध्ययन अध्यापन सामग्री, शैक्षणिक तकनीकी आदि भी परिवर्तन के प्रमुख कारक तत्व हैं। उद्योग एवं व्यापार, उत्पादन वितरण में परिवर्तन, नवीनतम प्रौद्योगिकी का स्थान स्थानांतरण, विपणन आदि विक्रय भी प्रमुख कारक तत्व हैं, परिवर्तन के प्रमुख कारक तत्व हैं। व्यवसाय एवं वाणिज्य, आयात एवं निर्यात, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं बहुदेशीय कंपनियां भी ग्रंथालय सूचना केंद्रों के परिवर्तन के प्रमुख कारक तत्व हैं। शासन एवं प्रशासन, नियोजन में परिवर्तन, नीति निर्धारण, नीति पालन एवं व्यवस्थापन आदि भी प्रमुख कारक तत्व हैं। सांस्कृतिक सांस्कृतिक क्षेत्र में जैसे ललित कलाएं, संगीत कला प्रदर्शन, सिनेमा, दूरदर्शन प्रसारण जो भी आदि परिवर्तन देखे जा सकते हैं। उपयुक्त कारक वर्तमान मानव जीवन और समाज में तीव्र गति से परिवर्तन ला रहे हैं। ग्रंथालय एवं सूचना केंद्रों के परिवर्तित भूमिका।
प्रारंभ में हम देखते हैं जहां एक और मुद्रित अध्ययन सामग्री के अंतर्गत ग्रंथों, पत्र पत्रिकाओं का संग्रहण किया जाता था, अब सामयिक प्रकाशन, सम्मेलन कार्रवाइयाँ, प्रतिवेदन, शोध प्रबंध मानक, तकनीकी रिपोर्ट, श्रव्य दृश्य सामग्री, microfilm, micro machine readable form, magnetic tape, CD ROM आदि स्वरूपों के सूचनाओं का संग्रहण किया जाता है। इस प्रकार सूचना सामग्री का स्वरूप परिवर्धित हो रहा है, प्रयोक्ताओं की आवश्यकता में भी परिवर्तन आ रहा है। फलस्वरूप सूचना की पुनः प्राप्ति एवं त्वरित गति से संभव हो सके इस क्षेत्र में सूचना की महत्ता को बढ़ाने के कारण सूचना के प्रसारण की उपलब्धता आवश्यकता को फलस्वरूप नेटवर्किंग की अवधारणा की गई। नेटवर्किंग का उपयोग सूचना के विनिमय, संसाधन सहभागिता के लिए किया जा रहा है। इस प्रकार ग्रंथालय सूचना केंद्र अपरिवर्तित स्वरूप में भी आधुनिक सूचना सेवाओं की व्यवस्था कर अपने उपभोक्ताओं को उनकी मांग और उनकी आवश्यकता अनुसार सूचना उपलब्ध कराने में अपनी भूमिका निभाते हैं। निष्कर्ष निष्कर्षतः हम देखते हैं कि ग्रंथालय सूचना केंद्र समाज के शैक्षणिक, सांस्कृतिक, बौद्धिक एवं सूचनात्मक विकास के लिए अपरिहार्य हैं। ये समाज के प्रत्येक नागरिक को शिक्षित करते हैं और विविध प्रकार के उपयुक्त सूचनाएं उपलब्ध कराकर जागरूक करते हैं तथा साथ ही साथ उनके विभिन्न शोधपरक क्रियाकलापों में सहयोग करते हैं। जिस समाज में ग्रंथालय और सूचना केंद्र हर प्रकार से संपन्न होंगे, वह समाज और राष्ट्र प्रत्येक क्षेत्र में उन्नति करने में सक्षम सिद्ध होगा। धन्यवाद।